Hi friends, we are going to learn difference between spasticity and rigidity. Spasticity. Spasticity is velocity dependent. What is the meaning of velocity dependent? इसे समझने के लिए हम दो केस रखते हैं। केस नंबर वन मीन्स जब हम फ्लेक्स्ड आर्म को फोर्सफुली एक्सटेंड करेंगे विथ हाई वेलोसिटी, यानी शीघ्र एक्सटेंड करेंगे, तब हमें अधिक बल का प्रयोग करना पड़ेगा। केस नंबर टू मीन्स जब हम फ्लेक्स्ड आर्म को फोर्सफुली एक्सटेंड करेंगे विथ लेस वेलोसिटी, अर्थात धीरे धीरे एक्सटेंड करेंगे, तब हमें कम बल का प्रयोग करना पड़ेगा। अर्थात spasticity is dependent on velocity. इसका अर्थ हम यह समझ सकते हैं कि जब हम फ्लेक्स्ड आर्म को फोर्सफुली एक्सटेंड करेंगे, अर्थात हाई वेलोसिटी से जब फ्लेक्स्ड आर्म को एक्सटेंड करेंगे तो बल ज़्यादा लगाना पड़ेगा, परंतु जब हमारी वेलोसिटी कम होगी तो जो हमें फोर्स लगाना पड़ेगा वह कम होगा। Spasticity is seen in pyramidal lesion, for example cerebral palsy, spastic cerebral palsy. Rigidity. Rigidity is velocity independent, अर्थात यह वेलोसिटी पर डिपेंड नहीं करता है। अर्थात जब हम तेज गति अथवा कम गति से फ्लेक्स्ड आर्म को एक्सटेंड करेंगे तब दोनों स्थितियों में समान मात्रा में बल लगेगा। दोस्तों, rigidity वेलोसिटी पर इंडिपेंडेंट होती है। Rigidity is seen in extra pyramidal lesion, example is Parkinson. उम्मीद है आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। धन्यवाद।